जय हिंद, नमस्कार दोस्तों, मैं आशुतोष राय आप सभी का हरियाणा एग्जाम बाय एग्जामपुर पे स्वागत करता हूं और आशा करूंगा कि आप स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे और खुश होंगे। आप सभी को हैप्पी होली, होली की बहुत बहुत शुभकामनाएं। आप सभी ने होली खेला होगा आज और और अच्छे से खेला होगा, यही मैं आशा करूंगा, और बहुत अच्छे तरीके से आज ने आप, आपने होली को आपने बिताया होगा और आपने कुछ प्रण भी किया होगा इस होली पे कि हम जो है इस होली के अवसर पे अगला जो एग्जाम है जो जून में होने वाला है सीईटी का, उसे हम जो है क्वालिफाई करेंगे। ये हमारा प्रण है। और यदि अभी तक नहीं किया है तो अभी भी इस क्लास में मैं कह रहा हूं कि आप सभी लोग अपने अंदर एक चीज ध्यान में रख के बोलते हुए बोलिए कि मैं आज जो है ये प्रण लेता हूं कि सीईटी का एग्जाम मैं क्वालिफाई करूंगा और ग्रुप डी की वैकेंसी तो मेरी होगी ही होगी, ग्रुप सी में भी मैं क्वालिफाई करके अपना अपना जो है रिजल्ट जो है दूंगा अपने परिवार को, अपने दोस्तों को, अपने लिए, अपने इस समाज के लिए, अपने आप को इस समाज में स्थापित करने के लिए आज मैं ये प्रण लेता हूं। ठीक है, तो चलिए आज के आप सभी के होली के शुभ अवसर पर आज का जो टॉपिक होगा, जो हमने कल पढ़ा था उसके आगे मैंने आपको बोला था कि आज हम पढ़ेंगे मंत्री परिषद को, मुख्यमंत्री को और महाधिवक्ता को। किसे पढ़ेंगे? मुख्यमंत्री को, मंत्री परिषद को और महाधिवक्ता को। ये तीन टॉपिक आज हम कवर करने वाले हैं। तो सभी लोगों को बता दूं कि अब होली खेल लिया है, पेन कॉपी के साथ लग जाइएगा इस नोट्स को बनाने में, ठीक है। और आप सभी को और आगे मैं आगे बताता रहूंगा। फिलहाल हम जो है बात कर लेते हैं अपने टॉपिक पे। क्या है टॉपिक, उस पे हम चर्चा करेंगे और वो टॉपिक आपका है सबसे पहले राज्य का मंत्री परिषद। किसके बारे में हम बात करने वाले हैं बच्चों? तो राज्य मंत्री परिषद के बारे में बात करने वाले हैं। राज्य मंत्री परिषद, राज्य का मंत्री परिषद, ठीक है। जो स्टेट काउंसिल होता है, राज्य राज्य का मंत्री परिषद, the state council of ministers, उसे हम चर्चा करने वाले हैं। इसमें यदि मैं आप सभी को बताऊं तो सबसे पहले आपका एक आर्टिकल आता है, आर्टिकल नंबर 163, आर्टिकल नंबर 163। और इस आर्टिकल नंबर 163 में कहा गया है कि उन बातों को छोड़कर जो बात राज्यपाल स्वयं जो है निर्णय लेता है, जिस बात पे राज्यपाल स्वयं निर्णय लेता है, उन बातों को छोड़कर, उन बातों को छोड़कर या उन कार्यों को छोड़कर अन्य कार्यों के निर्वाह में उसे सहायता प्रदान करने के लिए, किसे सहायता प्रदान करने के लिए? राज्यपाल को सहायता प्रदान करने के लिए मंत्री परिषद होगी जिसका प्रधान मुख्यमंत्री होगा, ऐसा आर्टिकल नंबर 163 आपको कहता है। समझ में आया सभी को? नहीं समझ में आया? दोबारा सुनिएगा कि ये कहता है आर्टिकल 163 कि राज्यपाल के पास, अभी कल मैंने आपको बताया था, कुछ अपनी विवेकीय शक्ति होती है, कुछ अपने विवेकीय कार्य होते हैं, उन कार्यों को छोड़कर जहां पे उसे इन उन कार्यों को छोड़कर राज्यपाल जो है अन्य जो भी कार्य करता है उसके लिए सहायता और सलाह के लिए एक मंत्री परिषद होगा जो कि जिसका प्रधान मुख्यमंत्री होगा, ऐसा आर्टिकल 163 करता है। तो हम इसे लिख लेने, ले, लेते हैं, आप सभी लोग भी इसे लिख लीजिएगा। उन बातों को छोड़कर जो बात जो है आपका, उन बातों को छोड़कर जो राज्यपाल स्वयं राज्यपाल स्वयं के अनुसार करता है, स्वयं के अनुसार कार्य करता है, ठीक है, उनके अलावा सभी कार्यों के लिए, सभी कार्यों के निर्वहन के लिए, सभी कार्यों के निर्वहन के लिए, सभी कार्यों के निर्वहन के लिए एक मंत्री परिषद होगा, एक मंत्री परिषद होगा जिसका प्रधान जिसका प्रधान मुख्यमंत्री होगा, जिसका प्रधान कौन होगा? मुख्यमंत्री होगा। ठीक है, तो ये हो गया आपका आर्टिकल 163, जो कि हम लोग आ, क्या बात कर रहे थे, मंत्री परिषद के बारे में बात कर रहे थे। अच्छा बच्चों, ठीक है, अब दूसरी बात हमें इसमें ध्यान में रखने वाली चीज है कि मंत्री परिषद के सदस्य राज्यपाल के प्रसाद पर्यंत अपना पद धारण करते हैं। दूसरा इसमें जो ध्यान में रखना है कि जो मंत्री परिषद के सदस्य होते हैं, कौन से? मंत्री परिषद के सदस्य, ध्यान में रखिएगा, मंत्री परिषद के सदस्य, ठीक है, तो मंत्री परिषद के सदस्य जो होते हैं वो राज्यपाल के प्रसाद पर्यंत पद धारण करते हैं, राज्यपाल के प्रसाद पर्यंत पद धारण करते हैं, राज्यपाल के प्रसाद पर्यंत, प्रसाद पर्यंत का मतलब होता है इच्छा अनुसार पद धारण करते हैं, तो राज्यपाल के प्रसाद पर्यंत अपना पद धारण करते हैं, अपना पद धारण करते हैं।
अपना पद धारण करते हैं। तो ये हो गया आपका आर्टिकल 163। क्या हो गया आपका आर्टिकल नंबर 163। ठीक है, किसी को कोई दिक्कत हो इसमें तो आप सभी लोग मुझे बताइएगा। आर्टिकल 163 समझ में आया इतनी अच्छे चीजों से और इसे नोट करते जाइएगा, ये आपके लिए बहुत महत्वपूर्ण है, ये सारी बातें आपके लिए बहुत महत्वपूर्ण है। तो आगे हम बात करेंगे राज्य मंत्री परिषद के गठन के बारे में, कंपोजिशन ऑफ the राज्य मंत्री परिषद या स्टेट काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स। ठीक है, तो राज्य मंत्री परिषद का गठन पे चर्चा कर लेते हैं। किस पे चर्चा करेंगे? राज्य मंत्री परिषद के गठन पे चर्चा करेंगे। क्या है राज्य मंत्री परिषद का गठन, कैसे होता है, इस पे हम लोग चर्चा करेंगे। The composition of the state council of minister, राज्य मंत्री परिषद का गठन। देखिए, राज्य मंत्री परिषद के जब गठन की बात करेंगे तो राज्य मंत्री परिषद क्या कहता है, इसमें सबसे पहले हम बात करेंगे मुख्यमंत्री की नियुक्ति की। किसे बात करेंगे? Appointment of the chief ministers, मुख्यमंत्री की नियुक्ति के बारे में बात करेंगे। अब मुख्यमंत्री की नियुक्ति क्या कहता है, इसे ध्यान में रखिएगा। क्यों मुख्यमंत्री की नियुक्ति कर रहे हैं, कह रहे हैं, क्योंकि राज्य मंत्री परिषद को गठन करने से पहले सबसे पहले हमें अपॉइंट करना होता है मुख्यमंत्री को। किसे अपॉइंट करना होता है? मुख्यमंत्री को। तो appointment of the chief minister की बात करेंगे तो यह आर्टिकल नंबर 164 में आता है। कहां पे आता है? आर्टिकल नंबर 164 में आता है। जब आर्टिकल 164 की बात करेंगे, आर्टिकल 164 की 1 की बात करेंगे तो यहां पे यह दिया गया है कि जो सीएम होता है, सीएम की नियुक्ति मतलब chief minister की नियुक्ति अर्थात मुख्यमंत्री की नियुक्ति कौन करता है? तो राज्यपाल करता है। कौन करता है? राज्यपाल करता है। कौन करता है भाई? तो राज्यपाल करता है। आर्टिकल 164 का 1। क्या राज्यपाल किसी को भी मुख्यमंत्री बना देगा? तो नहीं, जो बहुमत दल का नेता होगा या जो बहुमत दल होगा उसमें से किसी एक को जो है क्या करेगा, मुख्यमंत्री नियुक्त करता है, या उसे जिस उसे लगता है कि ये जो है अपनी सरकार बना सकता है उस व्यक्ति को क्या करता है, आपका सीएम नियुक्त करता है। कौन करता है? तो ये राज्यपाल करता है। और राज्यपाल जो है सीएम की नियुक्ति करने के बाद राज्यपाल जो है सीएम के सीएम के जो है सीएम के सहायता से सीएम के सहायता से या सीएम से मंत्रणा के बाद सीएम के सीएम के सहायता से या मंत्रणा के बाद क्या करता है, अन्य मंत्रियों की नियुक्ति करता है, अन्य मंत्रियों की नियुक्ति करता है। तो अन्य मंत्रियों की नियुक्ति राज्यपाल कब करता है? सीएम की सहायता से करता है। इसका मतलब कि अब मंत्रिपरिषद का गठन करना हो हमें तो पहले हमें मुख्यमंत्री की नियुक्ति करेंगे और फिर हम जो है अन्य मंत्रियों की नियुक्ति करेंगे। इस तरीके से आपका जो ये होता है, क्या होता है आपका, ये आपका होता है आर्टिकल नंबर कौन सा, 164 का ए, जहां पे मैंने आपको बताया। अब जो आपसे मैं पूछूं कि जो आपका सीएम होता है वो कौन होता है, तो सीएम बहुमत दल का नेता होता है। सीएम कौन होता है? बहुमत दल का नेता होता है। तो ध्यान में रखिएगा कि बहुमत दल का नेता कौन होता है, तो सीएम होता है। और आपको बता दें, मतलब सीएम कौन होता है, तो बहुमत दल का नेता होता है, उसी को वो नियुक्त करेगा, उसी को क्या बनाया जाएगा, सीएम बनाया जाएगा। कौन बनाएगा? राज्यपाल बनाएगा। और इसके अलावा कई बार क्या होता है कि किसी एक दल का स्पष्ट बहुमत न प्राप्त हो, किसी एक दल का स्पष्ट बहुमत न प्राप्त हो, एक दल का स्पष्ट बहुमत न प्राप्त हो, ऐसे स्थिति में बहुमत न प्राप्त हो तो ऐसे स्थिति में आपका क्या होगा, ऐसे स्थिति में राज्यपाल जिसे चाहे, जिसे उसे लगता है, तो वो क्या करता है कि राज्यपाल मुख्यमंत्री की नियुक्ति अपने विवेक अनुसार कर सकता है। एक दल का स्पष्ट बहुमत प्राप्त न हो, ऐसे स्थिति में राज्यपाल अपना विवेक, ऐसे स्थिति में राज्यपाल क्या कर सकता है, ऐसे स्थिति में राज्यपाल अपना विवेक का यूज कर सकता है, राज्यपाल अपना विवेक का प्रयोग कर सकता है, अपना विवेक का प्रयोग कर सकता है, प्रयोग कर सकता है। ठीक है, तो ये हो गया आपका, क्या हो गया, ये हो गया आपका और एक पॉइंट जो आपको ध्यान में रखना चाहिए। ठीक है, इतनी बातें आपको क्लियर हो गई, इतनी बातें आप सभी को क्लियर हो गई। तो हम अगली बात चर्चा करेंगे किस चीज के बारे में, appointment of the other minister के बारे में। तो appointment of the other minister के बारे में थोड़ा सा और बातें चर्चा करेंगे, अर्थात जो है अन्य मंत्रियों की नियुक्ति के बारे में। ये मैं बता दूं कि कई बार आपसे ये पूछा जाता है कि आपके राज्य में कितने मंत्री हो सकते हैं, तो अन्य मंत्रियों की नियुक्ति कौन करता है, तो राज्यपाल करता है, ये तो आपको पता चल गया। कौन करता है, राज्यपाल करता है, ये आपको पता चल गया। लेकिन कितने मंत्री नियुक्त किए जा सकते हैं, यदि आपसे पूछा जाए कि मंत्री कितने नियुक्त किए जा सकते हैं और राज्यपाल किसकी सलाह पे करता है, तो आपको पता है कि मुख्यमंत्री की सलाह पे करता है। राज्यपाल किसकी सलाह पे करता है, तो मुख्यमंत्री के सलाह पे करता है। ठीक है, और इसके अलावा जब यदि आपसे पूछा जाए कि इसके अलावा जो है क्या, तो इसके अलावा आपका ये बोला जाएगा कि ये जो जो आपके मंत्री की संख्या होगी, जो आपके मंत्रियों की संख्या होगी, ये कितने परसेंट हो सकती है, तो आपके विधानसभा का कुल सदस्य का 15 परसेंट, विधानसभा के कुल सदस्य का 15 परसेंट, विधानसभा के कुल सदस्य का कब से दो हज़ार तीन सौ इक्यानवे संविधान संशोधन हुआ था, तब जो है ये कहा गया कि विधानसभा के कुल सदस्य संख्या का क्या, कुल सदस्य संख्या का कितना, तो 15 परसेंट जो है आपका क्या हो सकते हैं, मुख्य मंत्रियां मंत्री हो सकते हैं राज्यों में। ये बात आपको क्लियर है। ये यदि बात आपको क्लियर है तो ये अन्य मंत्रियों की नियुक्ति के बारे में हमने आपको बताया। अब इसे आप लोगों ने देख लिया तो हम बात करेंगे मंत्रियों की योग्यता के बारे में। ठीक है, क्या बात करेंगे, मंत्रियों की योग्यता के बारे में, qualification of the qualification of the minister, मंत्रियों की योग्यता। मंत्रियों की योग्यता यदि हम बात करें कि मंत्रियों की योग्यता क्या कहता है, तो मंत्रियों की योग्यता को हम लोग देख लेते हैं। आपका क्वालिफिकेशन ऑफ the ministers की बात कर लेते हैं कि यहां पे क्या हुआ है कि मिनिस्टर में यदि बात करें तो विधानसभा की किसी सदन के सदस्य हों, जो ये मिनिस्टर होते हैं, ये ये होता है, पहली बात तो ये होना चाहिए कि विधानसभा के किसी भी सदन के सदस्य होने चाहिए। विधानसभा कह रहा हूं, विधानमंडल के, ठीक है, विधानमंडल के, विधानमंडल के किसी भी सदन का सदस्य होना चाहिए, विधानमंडल के किसी भी सदन का सदस्य होना चाहिए, किसी भी किसी सदन का सदस्य होना चाहिए, ठीक है। और इसके अलावा यदि आपसे पूछा जाए कि इसके अलावा क्या, कई बार क्या होता है कि हम किसी को भी मंत्री बना सकते हैं, ऐसे तो हम मुख्यमंत्री भी किसी को बना सकते हैं, ठीक है, मुख्यमंत्री भी हम किसी को भी बना सकते हैं जो सदस्य ना हो तो भी, ठीक है। तो परंतु परंतु किसी व्यक्ति को, परंतु मुख्यमंत्री की सलाह पे, परंतु मुख्यमंत्री की सलाह पर, परंतु जान लीजिए कि मुख्यमंत्री की सलाह पर राज्यपाल किसी भी व्यक्ति को, अर्थात वह सदन का सदस्य नहीं भी हो तब भी क्या कर सकता है, मंत्री नियुक्त कर सकता है। लेकिन कंडीशन होते ही है, उस पर अभी मैं बताऊंगा। परंतु मुख्यमंत्री की सलाह पर किसी को भी, किसी को भी मंत्री बनाया जा सकता है, किसी को भी मंत्री बनाया जा सकता है, वो कहीं वो सदस्य हो या ना हो, ठीक है, किसी को भी मंत्री बनाया जा सकता है। लेकिन उसके लिए कंडीशन होता है, बनाया जा सकता है, लेकिन लेकिन छह माह के अंदर, छह माह के अंदर, छह माह के अंदर उसे अपने किसी भी सदन का सदस्य होना पड़ेगा। छह माह के अंदर सदन की सदस्यता लेनी अनिवार्य होती है, सदन की सदस्यता लेनी अनिवार्य होती है, ठीक है, लेनी अनिवार्य होती है, इसे ध्यान में रखिएगा। चलो, इतने बात समझ में आ गया। आ, मंत्रियों की योग्यता के बारे में इतनी बातें समझ में आई, तो इतना आपको ध्यान में रखना है मंत्रियों के योग्यता के बारे में, ये आपका क्लियर हो गया। यदि आपका ये क्लियर हो चुका है तो हम अगले टॉपिक पे चलेंगे। इतनी बातें आप सभी को क्लियर होगी अन्य मंत्रियों की नियुक्ति, मंत्रियों की योग्यता के बारे में। तो हम बात कर लेते हैं अब मंत्रियों के शपथ ग्रहण के बारे में। किसके बारे में? मंत्रियों के शपथ ग्रहण के बारे में, ठीक है। चलिए मंत्रियों के शपथ ग्रहण के बारे में बात करें, मंत्रियों के शपथ ग्रहण के बारे में बात करें तो यहां पे आपको ध्यान देने की जरूरत है मंत्रियों के शपथ ग्रहण के बारे में। तो मंत्रियों के शपथ ग्रहण को को बताने से पहले आप सभी को मैं एक चीज बता देना चाहता हूं। मेरी क्लास जो होती है मंडे से फ्राइडे होती है। कब से कब तक? मंडे से फ्राइडे होती है, और ये क्लास होती है नौ बजे, ठीक है। आज हमारी क्लास आठ बजे हो रही है, इसका मतलब आठ बजे नहीं होता, इस समय आपका पूजा मैम की क्लास होती है, और पूजा मैम की क्लास जो है आपकी नौ बजे तक होती है, जो साढ़े सात बजे से, जो कि हरियाणा जीके से संबंधित होती है। मेरी क्लास पॉलिटी की होती है डेली मंडे टू फ्राइडे, कितने बजे? नौ बजे। अच्छा, कल शनिवार है, शनिवार के दिन के बारे में यदि मैं आप सभी को बताऊं तो शनिवार के दिन दोपहर में दस बजे, सुबह दस बजे से एक बजे तक क्लास है। कितने बजे से कितने बजे तक? दस बजे से एक बजे तक की क्लास है। और इसमें हम लोग क्वेश्चन की प्रैक्टिस करेंगे। इसमें हम लोग क्या करेंगे? क्वेश्चन की प्रैक्टिस करेंगे। तो आप सभी लोगों को यहाँ उपस्थित रहना है। इसमें आप सभी को क्या करना है? उपस्थित रहना है यहाँ पे, ठीक है। तो ध्यान में रखिएगा। चलिए बात कर लेते हैं आपको मंत्रियों के शपथ ग्रहण के बारे में। तो सैटरडे संडे स्पेशल क्लास होती है, जिसमें इस बार शनिवार को ये क्लास रहेगी, संडे मेरी क्लास नहीं है। हम आपसे मिलेंगे मंडे को, मंडे को फिर मिलेंगे रात के नौ बजे। कितने बजे? रात के नौ बजे। और उस दिन हम लोग जो है क्वेश्चन की प्रैक्टिस करने वाले हैं, इसके जो टॉपिक हमने पढ़ा है, ठीक है। चलो बात कर लेते हैं। हम लोग क्या बात करेंगे? मंत्रियों के शपथ के बारे में। देखो, मंत्रियों के शपथ कौन दिलाता है? तो राज्यपाल दिलाता है। कौन दिलाता है? राज्यपाल के सामने मंत्री क्या करते हैं? शपथ ग्रहण करते हैं। राज्यपाल द्वारा शपथ दिलाई जाती है। राज्यपाल द्वारा क्या किया जाता है? शपथ दिलाया जाता है। शपथ दिलाया जाता है। शपथ दिलाया जाता है किसे? मंत्रियों को। तो राज्यपाल के सामने ये मंत्री क्या करते हैं? ओथ लेते हैं, अपना शपथ लेते हैं। और यह ओथ कहाँ पे दिया गया है? इनका शपथ कहाँ पे दिया गया है? तो इनका शपथ जो है अनुसूची नंबर तीन में दिया गया है। अनुसूची आप लोगों ने पढ़ा होगा कि अनुसूची नंबर तीन में क्या दिया गया है? शपथ के बारे में उल्लेख है, अलग अलग लोगों के बारे में, जिसमें मंत्री परिषद का भी उल्लेख है, राज्यों के मंत्री परिषद का भी और आपके केंद्र के मंत्री परिषद का भी। तो समझ में आया सभी को? यदि आप सभी को समझ में आ गया बच्चों तो एक बार क्लास को शेयर कर दीजिए। एक बार आप सभी लोग क्लास को शेयर कर दें, ज्यादा से ज्यादा शेयर करें और इसे पहुंचाएं और अपने आप को मोटिवेट करें कि हम होली के दिन भी पढ़ रहे हैं और ये पढ़ना हमारे लिए कितना जरूरी है, क्योंकि अभी हमारा एग्जाम है और उस एग्जाम के लिए हमारे होली दशहरा दीपावली अलग होना चाहिए। और एग्जाम का जो आपका होली दशहरा दीपावली, जिस दिन आप एग्जाम को निकालोगे ना, जिस दिन रिजल्ट आएगा उस दिन सारी होली दीपावली दशहरा दीपावली दशहरा रक्षाबंधन सब मना सकते हो। बस इतना ध्यान रखना कि पढ़ाई बहुत इंपॉर्टेंट है आज के समय में, अभी के समय में, ठीक है, आप सभी के लिए। तो जरूर आप लोग इस समझ, इस बात को समझ रहे होंगे, शेयर करिएगा। अब हम बात कर लेते हैं इसके कार्यकाल के बारे में। किसके, किसके कार्यकाल के बारे में बात कर लेते हैं? मंत्रियों के कार्यकाल के बारे में बात कर लेते हैं। देखिए, मंत्रियों का कार्यकाल जो है, मंत्री परिषद के कार्यकाल की बात करें तो यह मुख्यमंत्री के, मुख्यमंत्री के विश्वास तक जो होता है, विश्वास तक होता है, क्योंकि मुख्यमंत्री के सलाह पे ही कौन नियुक्त करता है इन्हें? राज्यपाल नियुक्त करता है। और मुख्यमंत्री जब चाहे तब इनके जो है, इनके जो मंत्री मंत्री जो इनको दिया गया है मंत्री पद, उसे ले सकता है। तो मुख्यमंत्री के मुख्यमंत्री के विश्वास तक, जब तक मुख्यमंत्री को विश्वास है कि ये सही आदमी है तब तक जो है, या उसके लिए सही है, तो विश्वास तक ये अपने पद पे बना रहता है। लेकिन यदि आपसे पूछा जाए कि एक कार्यकाल इसका एक समय में कितने समय तक ये रह सकता है, तो एक समय में ये पांच वर्ष तक कार्यकाल अपना निभा सकता है। पांच वर्ष तक ये अमूमन जो है आपका मंत्री बन सकता है, रह सकता है, यदि उसे विश्वास प्राप्त है मुख्यमंत्री का तो। अच्छा, एक और चीज इसमें ध्यान में रखना है।
कि व्यक्तिगत रूप से यदि बात करें तो व्यक्तिगत रूप का मतलब किसी एक मंत्री की बात करें तो व्यक्तिगत रूप से मंत्रियों, मंत्री जो होते हैं वो राज्यपाल के प्रसाद पर्यंत अपना पद धारण करते हैं। राज्यपाल के प्रसाद पर्यंत या हाँ, राज्यपाल के प्रसाद पर्यंत या मुख्यमंत्री के विश्वास पर ये अपने पद पर रहते हैं। राज्यपाल के प्रसाद पर्यंत या आप ये लिख लो मुख्यमंत्री के विश्वास पर रहते हैं, क्योंकि मुख्यमंत्री जब तक चाहेगा तब तक ये रहेंगे, नहीं तो उसके बाद राज्यपाल के द्वारा क्या करेंगे, ये हटवा सकते हैं। तो मुख्यमंत्री के विश्वास तक ये अपने मंत्री पद पे बने रहते हैं, विश्वास तक, विश्वास पर रहते हैं। ठीक है, तो ये हो गया आपका क्या, तो ये हो गया आपका कार्यकाल। कार्यकाल के बारे में हमने चर्चा कर लिया है। अब बात करेंगे सामूहिक उत्तरदायित्व के बारे में। जो मंत्री परिषद होती है राज्य की, या हमने केंद्र में भी बात किया था इससे पहले, सामूहिक उत्तरदायित्व का मतलब समझ रहे हैं आप सभी लोग कि जो आपके मंत्री लोग होते हैं, सारे के सारे जितने मंत्री होंगे, ठीक है, वो सभी मंत्री जो है विधानसभा के प्रति उत्तरदायी होंगे। किसके प्रति उत्तरदायी होंगे? विधानसभा के प्रति उत्तरदायी होंगे, क्योंकि जो भी वो कार्य करते हैं वो सारा कार्य विधानसभा के प्रति जो है उत्तरदायित्व होता है। यदि वो मान लीजिए कोई मंत्री है और वो मंत्री जो है अपना आ, कोई भी प्रस्ताव लेके आता है और उसकी सरकार बनी, उसकी सरकार है, और प्रस्ताव लाने के बाद भी वो प्रस्ताव नहीं पास हो पाता है, जबकि उसकी सरकार है, वो बहुमत में है और तब भी प्रस्ताव नहीं पारित हो रहा है, इसका मतलब कि या तो वो जो है उसके जो मंत्री लोग हैं, उसके जो जो उसकी सरकार है वो बहुमत में नहीं है, और बहुमत में नहीं है तो उसकी सरकार अब नहीं रहेगी और आपका पूरी तरह से क्या होगा, पूरा विधानसभा आपका समाप्त हो जाएगा, पूरी तरीके से आपका जो है क्या होगा, जो आपका दोबारा से चुनाव कराना पड़ेगा और नया सरकार या नए तरीके से सरकार बनाना पड़ेगा। तो सामूहिक उत्तरदायित्व का मतलब ये हुआ कि मंत्रिपरिषद सामूहिक रूप से विधानसभा के प्रति उत्तरदायी होती है। यदि आपसे सामूहिक रूप से मंत्रिपरिषद के बारे में पूछे जाए कि किसके प्रति उत्तरदायित्व होता है, तो मंत्रिपरिषद सामूहिक रूप से विधानसभा के प्रति, सामूहिक रूप से विधानसभा के प्रति उत्तरदायी होती है, विधानसभा के प्रति उत्तरदायी होती है। ठीक है, विधानसभा के प्रति उत्तरदायी होती है। ठीक है, इतना आप ध्यान में रखिएगा। ये हो गया आपका क्या, ये हो गया सामूहिक उत्तरदायित्व के बारे में, मंत्री परिषद के बारे में। हमें इतना ही मंत्री परिषद से रिलेटेड चीजों को पढ़ना था। एक टॉपिक आपका कवर हो चुका है, मंत्री परिषद जो हम पढ़ रहे थे वो हमने आपका कवर कर लिया है। तो जब हम मंत्री परिषद को कवर कर चुके हैं तो हम अब बात करेंगे किसके बारे में, तो हम बात करेंगे मुख्यमंत्री के बारे में। ठीक है, हम किसके बारे में बात करेंगे, मुख्यमंत्री के बारे में, chief minister के बारे में बात कर लेते हैं। और एक और टॉपिक रहेगा इसके बाद आपका महान्यायवादी। तो मुख्यमंत्री के बारे में बात कर लेते हैं आपका जो आपका chief minister होता है। देखिए chief minister की बात करें तो chief minister जो है आप सभी को पता है कि आपका ये मंत्री परिषद का प्रधान होता है, मंत्री परिषद का प्रधान होता है। अभी आर्टिकल नंबर 163 में हमने पढ़ा था, मंत्री परिषद का क्या होता है, ये प्रधान होता है, ठीक है, प्रधान होता है, हेड होता है, इसको हमने अभी पढ़ा था, ठीक है। अब इसके बाद हमें क्या इसमें जानना है कि राज्य के प्रशासनिक ढांचे में उसे वह स्थिति प्राप्त है जो केंद्र के पीएम की स्थिति प्राप्त है। यदि आपसे पूछा जाए कि जो आपका प्रधानमंत्री होता है वह राज्य के यदि बारे में बात की जाए, राज्य के प्रशासनिक ढांचे मतलब प्रशासन के रूप में देखा जाए, प्रशासनिक ढांचे के रूप में देखा जाए तो प्रशासनिक ढांचे के रूप में वही शक्ति प्राप्त है जो कि पीएम को प्राप्त है, वही शक्ति प्राप्त है जो कि आपका, वही शक्ति प्राप्त है जो कि आपका, जो कि राज्य, जो कि केंद्र में प्रधानमंत्री को प्राप्त है, जो कि केंद्र में प्रधानमंत्री को प्राप्त है, ठीक है, जो कि केंद्र में प्रधानमंत्री को प्राप्त है, ठीक है। तो ये ध्यान में रखिएगा, मतलब केंद्र में जैसे पीएम वैसे राज्य में आपका सीएम। ये चीज समझ में आया। चलिए तो इसमें हम आपको बताना चाहेंगे आर्टिकल नंबर 164 को। क्या बताना चाहेंगे? आर्टिकल नंबर 164 को, जो महत्वपूर्ण आप सभी के लिए है। आर्टिकल नंबर 164 में ये बताया गया है कि गवर्नर की नियुक्ति सीएम कर <laughs> सॉरी सीएम की नियुक्ति कौन करता है? सीएम की नियुक्ति गवर्नर करता है, ठीक है। तो सीएम की नियुक्ति कौन करता है भाई? गवर्नर करता है। यह आर्टिकल नंबर 164 में दिया गया है। ये विधानसभा का सदस्य होता है। कौन? तो आपका जो है मुख्यमंत्री, हमेशा ध्यान में रखिएगा, विधानसभा का सदस्य होता है। मुख्यमंत्री विधानसभा का साधारणतः सदस्य होता है, ठीक है, विधानसभा का साधारणतः सदस्य होता है, ध्यान में रखिएगा। हाँ, कई बार जो है हम विधानसभा का सदस्य या नहीं होते हुए भी हम किसी को जो है मुख्यमंत्री बना सकते हैं। यदि हम किसी को जो सदस्य नहीं है उसे छह महीने के अंदर सदस्यता लेनी होती है। तो कई बार हम आ, बिना बिना जो है सदस्य के भी, सदस्य के बिना भी हम किसी को मुख्यमंत्री बना सकते हैं। सदस्य के बिना भी, मतलब सदन के सदस्य के बिना भी मुख्यमंत्री बनाया जा सकता है। लेकिन वह मुख्यमंत्री, उस मुख्यमंत्री को छह महीने के अंदर, छह महीने के अंदर सदस्यता ग्रहण करनी होती है। छह महीने के अंदर सदस्यता ग्रहण करनी होती है, सदस्यता ग्रहण करनी होती है। तो ये हो गया आपका, क्या हो गया, ये हो गया आपका आर्टिकल नंबर 164। यदि आपको इतनी बातें समझ में आ गई तो हम आगे बात करेंगे इसके गठन की। किसके गठन की? मुख्यमंत्री के गठन की बात कर लेते हैं कि इसको जो है कैसे कैसे गठित किया जाता है। देखिए, मुख्यमंत्री जो है आपका सर्वप्रथम कार्य मंत्री परिषद का, मुख्यमंत्री का जो कार्य होता है सर्वप्रथम मंत्री परिषद का गठन करने का कार्य होता है। मुख्यमंत्री का कार्य सर्वप्रथम मंत्री परिषद के गठन करने का काम होता है, ठीक है, सर्वप्रथम मंत्री परिषद के गठन करने का काम होता है। मंत्री परिषद के गठन करने का काम होता है, गठन करने का काम होता है। इसे आप लोग ध्यान में रखिएगा। ये हो गया आपका गठन। गठन के बाद यदि हम बात करें तो इसका काम दूसरा मुख्यमंत्रियों का, सॉरी मंत्रियों का चयन करने का काम होता है। एक तो आपका मंत्रिपरिषद के गठन करने का काम हो गया, इसके बाद आपका मंत्रियों का चयन करने का काम होता है कि किसे मंत्री बनाया जाए, ये जो है निर्धारित कौन करता है, मंत्रियों का चयन करने का काम कौन करता है आपका, तो ये काम करता है बच्चों। और क्लास को शेयर कर दीजिए सभी लोग, क्लास को ज्यादा से ज्यादा शेयर कर दीजिए। मंत्रियों का चयन करने का काम कौन करता है, तो आपका यही करता है कौन, तो आपका मुख्यमंत्री करता है। इसके अलावा उन मंत्रियों को विभागों का चयन, विभागों कौन सा विभाग उन्हें दिया जाए, तो विभागों का चयन भी कौन करता है, विभागों का चयन भी आपका मुख्यमंत्री करता है। इस तरीके से ये जो है गठन करता है। मध्यस्थता की भूमिका निभाता है। जो आपका मुख्यमंत्री है ये मध्यस्थता मध्यस्थता की भूमिका निभाता है। और मध्यस्थता की भूमिका का मतलब क्या हुआ कि मैं आपको बता दूं कि जो आपका राज्यपाल होता है, राज्यपाल जो होता है, राज्यपाल और राज्यपाल इसके बीच में कौन होता है आपका, तो आपका होता है मुख्यमंत्री, और मुख्यमंत्री के आ, के इधर कौन होता है, मंत्रिपरिषद। तो जो मंत्रिपरिषद और जो है राज्यपाल के बीच की जो कड़ी है वो कौन होता है आपका, मुख्यमंत्री होता है। मध्यस्थता को निभाने का मतलब ये हुआ कि प्रशासन से संबंधित कोई भी यदि जानकारी चाहिए, प्रशासन से संबंधित जानकारी जो चाहिए या कोई भी बात यदि हमें मंत्रिपरिषद तक पहुंचानी है तो राज्यपाल मुख्यमंत्री को देगा, मुख्यमंत्री मंत्रिपरिषद को देगा, मंत्रिपरिषद मुख्यमंत्री को देगा, मुख्यमंत्री राज्यपाल तक पहुंचाएगा। ये आपका मध्यस्थता की भूमिका को भी निभाता है कौन, तो आपका ये राज्यपाल सॉरी मुख्यमंत्री। और ये आर्टिकल नंबर 167 में दिया गया है। कहां दिया गया है आपका, आर्टिकल 167 में दिया गया है। इतनी बात आप सभी लोगों को ध्यान में रखा ना होगा। ये विधानसभा का नेता होना, ठीक है। और इसके बाद यदि हम मुख्यमंत्री की बात करें तो ये विधानसभा का नेता होना, विधानसभा का नेता होना इसके लिए जरूरी होता है, ठीक है। मुख्यमंत्री वही होगा जो विधानसभा का नेता होगा, है ना। तो ये चीज आपको ध्यान में रखने की जरूरत है कि जो मुख्यमंत्री होता है वो विधानसभा का नेता होता है, इस बात को आपको पता होना चाहिए, है ना बच्चों। तो शेयर करिएगा क्लास को, ज्यादा से ज्यादा लोगों तक पहुंचाइए, इससे बढ़िया कंटेंट आपको नहीं मिलेगा, इतना मैं बता दूं, फ्री ऑफ कॉस्ट जो आपके यूट्यूब चैनल पे। और इतना जो है डेडिकेशन के साथ कि होली हो या दिवाली हो, आपके लिए पढ़ाई है तो है, कराना है, ये हमारी जिम्मेदारी है, ठीक है। मुख्यमंत्री विधानसभा के बहुमत प्राप्त दल का नेता होता है। अभी आपको पता है कि जो सीएम होता है वो बहुमत दल प्राप्त, बहुमत दल प्राप्त बहुमत दल प्राप्त का नेता होता है, ठीक है। तो ये चीज आपको क्लियर होगा, ये क्लियर होगा तो ये हो गया आपका बहुमत दल के प्राप्त नेता के बारे में हमने देखा। और वह राज्यपाल को विधानसभा को भंग करने का परामर्श भी दे सकता है। ये जो मुख्यमंत्री होता है वो राज्यपाल को, किसे, राज्यपाल को, राज्यपाल को जो है भंग करने का, किसे, विधानसभा का, क्योंकि विधान परिषद तो भंग होगा नहीं, तो विधानसभा को भंग करने का परामर्श भी दे सकता है, विधानसभा को प, प, परामर्श, विधानसभा को भंग करने का परामर्श दे सकता है। अब ये क्यों कर सकता है, क्योंकि वही तो हेड होता है, ठीक है, वही तो मंत्री परिषद का हेड होता है, भंग करने का परामर्श दे सकता है, वही तो बहुमत दल का नेता होता है, तो वो जो चाहे वो कर सकता है, ठीक है, परामर्श दे सकता है, ठीक है। और जब यदि वो परामर्श करे तो आपका राज्यपाल का ये काम हो जाता है कि वो उसको जो वो कह रहा है उसका वो पूरा करे, ठीक है। मंत्रिमंडल की बैठक की अध्यक्षता करता है। एक और चीज जान लीजिएगा कि जो मन, जो मुख्यमंत्री होता है ये मंत्रिमंडल की बैठक की अध्यक्षता करता है, मंत्रिमंडल के बैठक की अध्यक्षता करता है। इस तरीके से मुख्यमंत्री से हमने टॉपिक को कंप्लीट कर लिया है। मुख्यमंत्री से जो जानकारी आपको बतानी थी मुझे वो मैंने आपको बता दिया है। अब हम बात करेंगे राज्य के महाधिवक्ता के बारे में। क्या सभी को जितना अभी हमने पढ़ा राज्य का मंत्री परिषद और मुख्यमंत्री समझ में आया? यदि मंत्री परिषद तक आपको समझ में आ गया है तो हम अगला टॉपिक देखेंगे राज्य के महाधिवक्ता के बारे में। आज ज्यादा मैं आप लोगों से बात नहीं कर रहा हूं, इसका बस कारण ये है कि आज आप सभी लोग जो है पढ़िएगा और हम इसके बाद हम लोग जो है क्वेश्चन की प्रैक्टिस करेंगे, ध्यान में रखिएगा इन्हीं टॉपिक के क्वेश्चंस की प्रैक्टिस हम करेंगे, तो आप सभी लोगों को उपस्थित रहना है। कल की क्लास सुबह 10 बजे से लेके 1 बजे तक है, शनिवार सुबह 10 से 1 बजे तक पॉलिटी की क्लास होगी, क्योंकि जो ये क्लास होती है मंडे टू फ्राइडे होती है, शाम वाली क्लास मंडे टू फ्राइडे रात के 9 बजे होती है। इस होली के कारण आज 8 बजे है, लेकिन मंडे से रात के 9 बजे आपकी क्लास शुरू हो जाएगी। बात कर रहे थे हम लोग राज्य के महाधिवक्ता the advocate general of state की बात कर रहे थे। यह राज्य का सर्वोच्च जो है आपका क्या होता है, विधिक अधिकारी होता है, राज्य का सर्वोच्च विधिक अधिकारी होता है। सेम वही जो आपका राज्य का सर्वोच्च विधिक अधिकारी होता है, सेम वही जो केंद्र में होता है जिसका नाम महाधिवक महान्यायवादी कहा, कहा जाता है, सर्वोच्च विधिक अधिकारी होता है। और यहाँ पे राज्य में सर्वोच्च विधिक अधिकारी कौन होता है, इसे हम कहते हैं राज्य का महाधिवक्ता, ठीक है। जो वहां पे जो आपका जो जो महान्यायवादी है वो आर्टिकल नंबर 76 में दिया गया है, और जब हम महाधिवक्ता की बात करेंगे तो आर्टिकल नंबर 165 के बारे में बताएंगे।
राज्य का सर्वोच्च विधिक अधिकारी होता है। और इसमें मैं आपको बता दूं कि राज्य का सर्वोच्च विधिक अधिकारी होता है। और यदि मैं इस आर्टिकल इसके आर्टिकल की बात करेंगे तो इसमें हम आपको बता दें आर्टिकल नंबर 165, आर्टिकल नंबर 165 क्या है ये ये कहां पे दिया गया? आर्टिकल नंबर 165 में। सेम यही चीज जो ये जो ये है सर्वोच्च विधिक अधिकारी, ये राज्य का है, ये आर्टिकल 165 में दिया गया। सेम ऐसे ही आपका केंद्र का भी एक महा जो है महान्यायवादी होता है, सर्वोच्च विधिक अधिकारी होते हैं, वो आर्टिकल 76 में दिया गया है। ठीक है, तो अब बात करेंगे कि भारत सरकार को विधिक सलाह पे वो कौन देता है, विधिक मामलों पे सलाह कौन देता है, वो महान्यायवादी आर्टिकल 76। और राज्य सरकार को कौन विधिक सलाह देता है, तो वो आर्टिकल 165 के तहत महाधिवक्ता देता है। ठीक है, इतनी बात आप सभी को समझ में आ गई हो तो हम बाद में आगे की बात करेंगे। राज्यपाल किसी ऐसे व्यक्ति को महाधिवक्ता नियुक्त करता है, हम इसमें यदि और चीजें बताना चाहें तो राज्यपाल महाधिवक्ता को नियुक्त करता है। कौन नियुक्त करेगा? राज्यपाल। राज्यपाल जो है महाधिवक्ता की नियुक्ति करता है, महाधिवक्ता की नियुक्ति करता है। जैसे महान्यायवादी की नियुक्ति राष्ट्रपति करता है, महाधिवक्ता की नियुक्ति करता है। लेकिन सवाल यह है कि इसे किसको नियुक्त करेगा, राज्यपाल जो है किसे नियुक्त करेगा? यदि आपसे पूछा जाए कि महाधिवक्ता वो नियुक्त कर सकता है, लेकिन किसको कर सकता है, यदि आपसे पूछा जाए तो आप क्या बताएंगे? किसको कर सकता है यदि आपसे पूछा जाए तो आप क्या बताएंगे, बताइए। राज्यपाल जो है महाधिवक्ता की नियुक्ति तो कर देगा, लेकिन सवाल यह है कि किसी को भी उठा के कर सकता है क्या? क्या इसका कुछ क्वालिफिकेशन तो होगा, क्या इसकी योग्यता तो होगी? चलिए, तो इसकी योग्यता के बारे में मैं आपको बता दूं कि इस इसकी योग्यता जो होती है वो ये होती है कि हाईकोर्ट का कोई जो हाईकोर्ट का जज है, जो हाईकोर्ट का जज हो या हाईकोर्ट में जज नहीं, हाईकोर्ट में जो है दस वर्षों तक, कितने वर्षों तक? दस वर्षों तक न्यायिक पद पे रहा हो ऐसा व्यक्ति, तो उसे जो है ये क्या कर सकता है, न्यायिक पद पे रहा हो ऐसे व्यक्ति को ये क्या कर सकता है, आपका महाधिवक्ता नियुक्त कर सकता है। ठीक है, दूसरा यदि हम बात करें कि दूसरी बात यदि हम बात करें क्या, तो दूसरी बात आपको मैं बता दूं कि दूसरा यदि आपको इसमें जानने की जरूरत क्या है कि इसके अलावा एक कंडीशन ये हो सकती है कि हाईकोर्ट में 10 वर्षों तक, ठीक है, 10 वर्षों तक या तो वो एडवोकेट रहा हो, क्या रहा हो, एडवोकेट रहा हो, ठीक है, एडवोकेट रहा हो तो भी क्या हो सकता है, उसकी आपकी योग्यता निर्धारित हो सकती है। तो हाईकोर्ट 10 वर्षों तक न्यायिक पद पर रहा हो और या तो फिर हाईकोर्ट में 10 वर्षों तक एडवोकेट पद पे रहा हो, तो वो राज्यपाल जो है महाधिवक्ता की नियुक्ति जो है करता है, उस व्यक्ति को कर सकता है। और उसके हिसाब से वो क्या लगता हो, एक विधिक अधिकारी हो, उसके हिसाब से, राज्यपाल के हिसाब से विधिक जानकार हो वह व्यक्ति, तभी उसे महाधिवक्ता के रूप में नियुक्त कर सकता है। ऐसा आपका ये क्वालिफिकेशन है, इसके बारे में जरूर ध्यान में रखिएगा, ठीक है। अब ये पूछा जाए कि ये जो योग्यता है ये किस आर्टिकल में दिया गया है, तो आर्टिकल नंबर 217 के 3 में दिया गया है। कहां दिया गया है? आर्टिकल नंबर 217 के 3 में दिया गया है। और इस बात का मतलब ये हुआ कि महाधिवक्ता की नियुक्ति उसी को कर सकते हो, वो योग्यता होनी चाहिए जो आपका हाईकोर्ट के जज की नियुक्ता, हाईकोर्ट के जज की क्वालिफिकेशन होती है। हाईकोर्ट के जज के क्वालिफिकेशन योग्यता के अनुसार इसका जो है योग्यता होता है। और हाईकोर्ट के जज की क्वालिफिकेशन जो है आपका कहाँ दिया हुआ है? 217(3 में। इतनी बात आपको समझ में आ चुकी है। यदि इतनी बात आपको समझ में आ चुकी है तो हम आगे बात करेंगे कि ये जो आपका महाधिवक्ता है वो राज्यपाल के प्रसाद पर्यंत अपना पद धारण करता है। राज्यपाल के प्रसाद पर्यंत अपना पद धारण करता है। यदि इसके कार्यकाल की बात करें तो कार्यकाल इसका जो होगा वो राज्यपाल के प्रसाद पर्यंत अपना पद होगा। इसका राज्यपाल इसको नियुक्त करता है तो राज्यपाल के प्रसाद पर्यंत अपना पद धारण करेगा, प्रसाद पर्यंत अपना पद धारण करेगा। ये कौन पद धारण करेगा? आपका राज्यपाल, ठीक है। ये बात आपको क्लियर है। अच्छा, इतनी बात यदि आपको क्लियर है कार्यकाल के बारे में, ये मैंने बता दिया। और जब आपको कार्यकाल पता चल गया तो और उसका जो पारिश्रमिक होता है, जो इसकी सैलरी होती है, जो इसका वेतन होगा, ये वेतन जो है राज्यपाल निर्धारित करता है। कौन निर्धारित करेगा? राज्यपाल निर्धारित करेगा। वेतन राज्यपाल निर्धारित करेगा। तो इस तरीके से आपका जो है इसके राज्यपाल से महाधिवक्ता के बारे में कुछ जानकारी आपको जहां से सवाल आपसे पूछे जाते हैं। एक आर्टिकल बड़ा महत्वपूर्ण इसके लिए होगा जो होगा आर्टिकल 177। क्या है ये आर्टिकल 177? ये कहता है कि राज्य विधानमंडल में भाग लेने के लिए जो राज्य विधानमंडल है, राज्य विधानमंडल जिसमें विधानसभा होता है, ठीक है, विधान परिषद होता है कहीं कहीं पे, तो राज्य विधानमंडल में भाग लेने के लिए इसे जो है छूट दी गई है, भाग लेने के लिए इसे छूट दी गई है, ठीक है, भाग लेने के लिए इसे स्वतंत्रता दी गई है कि ये राज्य विधानमंडल में भाग ले सकता है, भाग लेने के लिए इसे स्वतंत्रता दी गई है। क्या दी गई है? स्वतंत्रता दी गई है, ठीक है। मतलब ये इसमें भाग ले सकता है, क्या कर सकता है? भाग ले सकता है और इसमें जो है बोल सकता है, क्या कर सकता है? ये बोल सकता है, ठीक है, बोल सकता है, बैठक में भाग ले सकता है। ये सब जो है आर्टिकल 177 के तहत इसे इसे जो है ये शक्ति प्राप्त है। लेकिन इसके या इसका जो है ये वोट नहीं कर सकता है, ये वोट नहीं कर सकता है, ठीक है, वोट नहीं कर सकता है, ध्यान में रखिएगा। क्यों नहीं कर सकता? क्योंकि जो है ये उस विधानमंडल का सदस्य नहीं होता है, तो ये उस विधानमंडल में बोल के भाग ले सकता है, वहां बैठ सकता है, चर्चा में भाग ले सकता है, सब कुछ कर सकता है, पर एक चीज, वोट नहीं दे सकता क्योंकि ये उस विधानमंडल का सदस्य नहीं होता है। ठीक है, उसे राज्य के किसी भी न्यायालय में सुनवाई करने का भी अधिकार होता है। इसके अलावा जो राज्य का महाधिवक्ता है, जो राज्य का महाधिवक्ता है, इसे राज्य के किसी भी न्यायालय में, राज्य के किसी भी न्यायालय में सुनवाई करने का अधिकार है। राज्य के किसी भी न्यायालय में सुनवाई करने का अधिकार है, न्यायालय में सुनवाई करने का अधिकार है। ठीक है, सुनवाई करने का अधिकार है। ठीक, तो ये आपका टॉपिक था महाधिवक्ता, हमने इसे भी कंप्लीट कर लिया। किसी को कोई दिक्कत इसमें टॉपिक में, किसी को कोई दिक्कत इस टॉपिक में तो जल्दी से मुझे बताएं कि हाँ आपको कोई दिक्कत हुआ, कोई समस्या हुई इसके बारे में। यदि नहीं हुआ तो मैं आप सभी लोगों को आज मैंने क्या-क्या हम लोगों ने पढ़ा आज इस होली के दिन में, तो आप सभी को मैं बताना चाहूंगा कि हमने जो पढ़ा वो एक बार देख लेते हैं। हमने पढ़ा राज्य मंत्रिपरिषद के बारे में, जो कि आर्टिकल 163 में हमने आपको बताया कि उन बातों को छोड़कर जो राज्यपाल स्वयं के अनुसार कार्य करता है, उनके अलावा सभी कार्यों के निर्वहन के लिए एक मंत्रिपरिषद होगा जिसका प्रधान मुख्यमंत्री होगा। उनके अलावा जो भी वो कार्य करता है उसके उसको उसको सलाह देने के लिए एक मंत्रिपरिषद होगी जिसका प्रधान मुख्यमंत्री होगा। मंत्रिपरिषद के सदस्य राज्यपाल के प्रसाद पर्यंत अपना पद धारण करते हैं। इसके बाद मैंने आपको बताया कि जो आपके राज्य मंत्रिपरिषद के गठन के बारे में, तो सबसे पहले हम मुख्यमंत्री को नियुक्त करते हैं, जो कि आपका आर्टिकल एक के वन में दिया गया है, जिसमें आपका सीएम जो होता है वो सीएम की नियुक्ति राज्यपाल करता है और उसे नियुक्त करता है जो बहुमत दल का नेता हो, और एक दल का स्पष्ट बहुमत ना हो तो ऐसे स्थिति में सीएम अपने हिसाब से किसी को भी क्या कर, राज्यपाल किसी को भी सीएम नियुक्त कर सकता है अपने विवेक के अनुसार। ठीक है, और राज्यपाल जो है सीएम की सहायता से क्या करता है, अन्य मंत्रियों की नियुक्ति करता है, ऐसा हमने बात किया। अगली बात, हम अन्य मंत्रियों की नियुक्ति के बारे में बात करें तो कौन करता है, राज्यपाल। अभी हमने बताया मुख्यमंत्री के सलाह पे, और वो किसी को भी जो है, जो मुख्यमंत्री जो मंत्री होते हैं उन्हें आ, कितने परसेंट जो है हम मंत्रियों को बना सकते हैं अपने राज्य में, क्या हम सभी को मंत्री बना सकते हैं? तो नहीं, टोटल पंद्रह परसेंट बना सकते हैं विधानसभा के सदस्य का। ठीक है, तो ये हमने बात किया। मंत्रियों की योग्यता के बारे में हमने बात की कि मंत्री को योग्यता जो होती है वो विधानमंडल के किसी भी सदन का सदस्य होना उसका अनिवार्य होता है। कई बार ऐसा होता है कि हम किसी को मंत्री नियुक्त कर सकते हैं जो विधानमंडल का सदस्य नहीं हो, उसे भी नियुक्त कर देते हैं, तो उसे छह महीने के अंदर क्या करना पड़ता है, सदस्यता ग्रहण करनी पड़ती है। ये हमने यहाँ पे देखा। इसके बाद मैंने आपको बताया कि मंत्री की शपथ ग्रहण तो राज्यपाल शपथ दिलाता है, शपथ जो है आपका अनुसूचित नंबर तीन में दिया गया है। इसके बाद मैंने आपको बताया कि जो कार्यकाल है वो मुख्यमंत्री के विश्वास पर निर्भर करता है, मुख्यमंत्री इसे जो है इस मुख्यमंत्री के सलाह पे ही इसे नियुक्त करता है राज्यपाल। तो मुख्यमंत्री जब तक उसे चाहेगा तब तक उसको मंत्री पद पे देगा, और जब उसकी इच्छा खत्म हो जाएगी तो या उसे जो है लगता है कि इसे मंत्री पद पे नहीं रखना है तो मुख्यमंत्री उन्हें उसके मंत्री पद से इस्तीफा दिलवा सकता है। तो इसमें जो है मंत्री परिषद जो होता है या मंत्री जो होते हैं वो मुख्यमंत्री के विश्वास पे ही रहते हैं। वैसे यदि बात करें कि एक समय में कितने समय तक रह सकता है तो पांच वर्ष तक मंत्री रह सकता है। सामूहिक उत्तरदायित्व की बात करें तो मंत्री परिषद जो है सामूहिक रूप से विधानसभा के प्रति क्या होता है, विधानसभा के प्रति जो है ये जिम्मेदार होता है। अगला यदि हम बात करें तो हम मुख्यमंत्री की बात किए, मुख्यमंत्री मंत्रिपरिषद का प्रधान होता है। राज्य के प्रशासन प्रशासनिक ढांचे के रूप में वही शक्ति है जो कि प्रधानमंत्री का केंद्र में होता है, ठीक है। आर्टिकल 164 में गवर्नर जो है सीएम की नियुक्ति करता है, विधानसभा का सदस्य होता है जो ये आपका सीएम होता है साधारणतया, और सदस्य के बिना मतलब यदि वो सदस्य नहीं है और उसे यदि उसे मुख्यमंत्री बनाया जा सकता है, लेकिन छह महीने के अंदर उसे भी क्या करना पड़ता है, सदन की सदस्यता ग्रहण करनी पड़ती है। गठन की बात करें तो मुख्यमंत्री के कार्य सर्वप्रथम मंत्रिपरिषद का गठन करना होता है, मंत्रियों का चयन करना होता है, विभागों का चयन करना होता है कि कौन से विभाग किस मंत्री को दी जाए, तो ये बात आपका गठन में हो गया। मध्यस्थता की भूमिका की बात करें तो राज्यपाल और मंत्रिपरिषद के बीच का कार्य मुख्यमंत्री करता है कि कोई भी आदान प्रदान मैसेज को करना है तो वो मुख्यमंत्री भी करता है। आर्टिकल नंबर 167 में यह दिया गया है। अगला जो मैंने आपको बताया कि विधानसभा का नेता होता है, ये जो विधान बहुमत प्राप्त दल का नेता होगा वही आपका मुख्यमंत्री होगा। राज्यपाल को विधानसभा को भंग करने का परामर्श दे सकता है और आपको बता दें कि मंत्रिमंडल की बैठक में ये अध्यक्षता करता है। हमने इतना चीजों को पढ़ा। राज्य का महाधिवक्ता एक लास्ट टॉपिक आपका, राज्य का सर्वोच्च विधिक अधिकारी होता है, आर्टिकल 165, ठीक है। राज्यपाल महाधिवक्ता की नियुक्ति करता है और वो उसे नियुक्ति करता है जो हाईकोर्ट के जज बनने लायक की योग्यता रखता हो, और वो जो है दस वर्षों तक न्यायिक पद पर हाईकोर्ट का में दस वर्षों तक न्यायिक पद पर रहा हो या फिर दस वर्षों तक एडवोकेट रहा हो, ऐसे व्यक्ति को जो है वो महाधिवक्ता नियुक्त कर सकता है। कौन? राज्यपाल नियुक्त कर सकता है। कार्यकाल राज्यपाल के प्रसाद पर्यंत रहेगा इच्छानुसार, वेतन राज्यपाल निर्धारित करेगा। और आर्टिकल 177 कहता है कि जो महाधिवक्ता है वो विधानमंडल में भाग ले सकता है, चर्चा कर सकता है, लेकिन केवल वोट नहीं दे सकता। और महाधिवक्ता राज्य के किसी भी न्यायालय में क्या कर सकता है, सुनवाई कर सकता है। इस तरीके से हमने आज के ये पूरे टॉपिक को पढ़ा है। चलिए मैं आप सभी को बता दूं कि कल शनिवार के दिन हमारी क्लास होगी 10 से 11, सुबह 10 से 11 क्या हो होगी, सॉरी 10 से 1 होगी, सुबह 10 से 1 होगी। तो आप सभी लोग रहिएगा, यहां हम क्वेश्चन की प्रैक्टिस करेंगे। क्या करेंगे हम लोग? क्वेश्चन की प्रैक्टिस करेंगे। और इसके बाद मैं बता दूं कि मेरी जो क्लास होती है वो मंडे टू फ्राइडे, कब? Monday to Friday, Monday to Friday होती है। और ये कब होती है आपकी? तो 9 बजे। तो मंडे में आप सभी लोग आइए। हम लोग जो है अब तक जो अपने इस 45 दिन के 45 दिन के जो आपका प्लान है, इस 45 दिन के प्लान में क्या क्या कर लिया वो मैं बता दूं। हमने आपका प्रेसिडेंट को कर लिया है, प्रेसिडेंट पढ़ लिया है, वाइस प्रेसिडेंट पढ़ लिया है, हमने जो है आपके लिए पीएम को पढ़ लिया है, हमने यूनियन काउंसिल ऑफ मिनिस्टर को पढ़ लिया है, यूनियन काउंसिल ऑफ मिनिस्टर को पढ़ लिया है, मिनिस्टर्स को, ठीक है। हमने जो है आपका महान्यायवादी को पढ़ लिया है, जो कि आपका आ, आ, क्या होता है, इसे अटॉर्नी जनरल को पढ़ लिया है, ठीक है, अटॉर्नी जनरल को पढ़ लिया है। हमने राज्यपाल को पढ़ लिया है, हमने राज्यपाल को या गवर्नर को पढ़ लिया है, हमने स्टेट के मिनिस्टर को पढ़ लिया है, यहाँ के मिनिस्टर को भी हमने पढ़ लिया है, हमने सीएम को भी पढ़ लिया है और हमने एडवोकेट जनरल को भी पढ़ लिया है। इतने टॉपिक हमने इस 45 दिन के प्लान में कवर कर लिया है। आगे का टॉपिक अब जो होगा वो संसद होगा। क्या होगा? संसद होगा। इस बीच में हमने टेस्ट वन कर लिया है, टेस्ट टू कर लिया है। टेस्ट वन में हमने आपको क्या किया था, प्रेसिडेंट का कराया था। टेस्ट टू में मैंने आपको यहां तक कराया था टेस्ट टू, और अब जो टेस्ट थ्री होगा वो आपका ये होगा। क्या होगा आपका? टेस्ट नंबर थ्री ये होगा, ठीक है। और इसके बाद हम लोग संसद पढ़ेंगे। क्या पढ़ेंगे? संसद पढ़ेंगे। तो आप सभी लोग उपस्थित रहिए और सभी लोग जो है इस क्लास को रोज मंडे से फ्राइडे नौ बजे जुड़ना ना भूलें, जिसमें हम सभी लोग थ्योरी थ्योरी पहले करते हैं और उसके बाद उसकी क्वेश्चन की प्रैक्टिस भी करते हैं, और जो कि आपको कहीं भी किसी भी कोचिंग में पैसे देने के बाद भी नहीं मिलेगा, क्योंकि 45 दिन 45 घंटे कोई भी जीएस का सब्जेक्ट आपको नहीं पढ़ाया जाता। ये ध्यान में रखिएगा, एसएससी लेवल पे, Haryana CET लेवल पे या किसी भी वनडे एग्जाम के लेवल पे, यूपीएससी लेवल की बात नहीं कर रहा हूं, इस लेवल पे कहीं भी आपके नहीं कराया जाता। तो आज के लिए आप सभी को होली की बहुत बहुत हार्दिक शुभकामनाएं। आप सभी से आशा करूंगा कि आपने जो प्रण लिया था, फिर से एक बार कहूंगा कि आप सभी लोग एक बार फिर से प्रण लीजिए कि हम सभी लोग मिलके इस Haryana CET के जंग को जीतेंगे और सिलेक्शन लेंगे और जो है आप सभी का ठीक से ठीक है, आप इन सभी चीजों को लेते हुए आगे हम लोग बढ़ेंगे। और आज का आप सभी को बहुत बहुत शुभकामनाएं। होली आपने बहुत अच्छे से खेला होगा और आप लोग जो है ये प्रण ले लीजिएगा कि हमें सिलेक्शन लेना है, ठीक है। आज के लिए इतना ही, सभी को धन्यवाद, नमस्कार, जय हिंद।